नमस्कार मैं हूँ जैनिश मिसी और आपके स्वागत है पब्लिकेशा नियूज में जी की है गांधी जी अंबेटकर जी की सूच से ये समविधान बना है आप ये काम कर नहीं सकते हो क्योंकि आपने हाद सामने हिंदुस्तान के करोडो लोग और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है और आपने करने की कोशिश की तो देखो क्या होता है समविधान से आरक्षन निकलता है समविधान से चुनाव होता है पब्लिक सेक्टर निकलता है जो भी आपको मिला है इस समविधान ने आपको दिया है और ये हिंदुस्तान के गरीब लोगों की महनत से बना है इसलिए इसको हम कभी नहीं मिटने देंगे राउल गांधी ने कहा ये आरक्षन को मिटाने की बात करते हैं मोहन भगवत जी का वीडियो आया था कि उसमें वो कहते हैं कि आरक्षन से देश को नुकसान होता है हमने अपने घोशना पत्र में साफ कह दिया है कि ये जो 50 प्रतीशत के लिमिट है उसे भी हटा देंगे इससे जादा आरक्षन देंगे मोदी अपने इंटर्व्यू में अलग-अलग बयान देते हैं मोदी से इंटर्व्यू में पूछा गया कि हिंदुस्तान में गरीब और गरीब हो रहे हैं और अमीर और अमीर हो रहे हैं मोदी ने 30 सेकंड सोचा और फिर कहते हैं कि क्या मैं सब को गरीब कर दूँ कॉंग्रेस नेता ने पियाम मोदी के पर मातमा वाले बयान पर चुटकी लेते हुए कहा कि कनहिया मुझे से मिलने आता है बातचीत होती है कभी अंतराश्रे स्तर पर तो कभी गरीबे पर बात होती है कनहिया में हर लेवल की समझ है यमुनापार की समझ है किसानों की समझ है क कनहिया एक दिन मुझे से मिलने आए और मुझे विश्वास में लेकर बंद कमरे में कहा कि राहुल जी मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ, मुझे परमात्मा ने भीजा है। सड़क पर कोई कह दे तो लोग उसे कहेंगे कि भाईया अपना काम करो लेकिन उनके चमचे उस पर वहवा करते हैं। सड़क शिक्षा और कर्ज माफी मांगे तो मोदी सिर्फ देखते रहते हैं। अब पतियों का 16 लाख करोड रुपए माफ किया। 24 साल के मैं रेगा के बराबर ये पैसा है। 24 बार किसान का कर्जा माफ कर दो उतना पैसा मोदी जी अरपतियों को दिया है। यह मुनापार का कच्रा और सड़के नहीं दिखाई जाती। यह अगनी वीर स्कीम को फाड कर कुड़े दान में फेकने वाले हैं। यह सेना के खिलाफ और देशभक्तों के खिलाफ हैं। अलग अलग बली दानी तैयार कर रहे हैं। एक को सभी सुविधाय मिलेंगी, दूसरी और कुछ नहीं मिलेगा। यह मोदी लाई, सेना नहीं लाई। इसे हम खत्म करने जा रहे हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं पब्लिकेश्या निउस धनिवाद।